नमस्कार दोस्तों, Himanshu MISHRA नाम है हमारा और आप देखना शुरू कर चुके हैं the Student Life। मैं इसी वीडियो को पहले बना रहा था और सब कुछ गलत फलत हो गया। एक दोबारा आप लोगों के लिए एक नए तरीके से मेहनत करते हैं। जी हाँ, आज की वीडियो उनके लिए है जो भी स्पोर्ट्स में रुचि रखते हैं और हैवी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना चाहते हैं। उन लोगों के लिए पूरी जानकारी संगठित करके हमने यहाँ पे रखी है। सुपर न्यूमरेरी सीट है, होती है जो कि स्पेशल सीट होती है जिस पे खास तवज्जो दिया जाता है उनके लिए जो कि BHU में एम्प्लॉय वार्ड कोटा एक चलता है, 15% उनको छूट मिलती है। अब 15% छूट कभी-कभी होता है कि इनकी सीट डिसाइडेड होती है, तो उन सीट में बहुत ही कम एम्प्लॉयज़ होते हैं BHU के, जो कि सोचो कितने ही कम लोग होंगे जो कि BHU के आर्ट्स फैकल्टी में एडमिशन लेना चाहते होंगे और BHU के एम्प्लॉय होंगे, तो उनको आराम से एडमिशन मिल जाता है। मतलब BHU एम्प्लॉय कोटा ब्रह्मास्त्र है, और भी उससे बड़ा कोई तीर हो तो उसको आप समझ लो कि वो BHU एम्प्लॉय कोटा में गिना जाता है। तो इस तरीके से BHU एम्प्लॉय कोटा की बात ना करके, क्योंकि ये बहुत ही सीमित लोग होते हैं, ये आराम से अपनी इन्फॉर्मेशन पहले से इनको मालूम होती है, क्योंकि इनके पिताजी या माताजी यहाँ पे काम कर रहे होते हैं। कई लोग हमसे पूछ-, पूछते हैं कि इस सीट के अंतर्गत क्या हमारे चाचा BHU में काम करते हैं तो क्या हमको एडमिशन मिल जाएगा BHU कोटा की को यूज़ करते हुए एम्प्लॉय कोटा को? जी नहीं, जो भी डायरेक्ट ब्लड रिलेशन में आते हैं, जैसे मेरे पिताजी अगर BHU में, BHU वार्ड में अगर हम कोटा लगाते हैं, एम्प्लॉय हैं, तो सिर्फ मैं यूज़ करता हूँ, कर सकता हूँ, मेरे एक भाई है और मेरा एक बहन है, सिर्फ दो लोग, तीन लोग यूज़ कर सकते हैं। और हम किसी चाचा के लड़के को या फिर हमारे घर में किसी भी, या फिर एडॉप्टेड लड़के हैं आप, आप आपके लिए ऐसे किया जा सकता है, लेकिन किसी और रेफरेंस में किसी और साथी को इनरोल्ड इसमें नहीं कराया जा सकता। तो BHU एम्प्लॉय कोटा को डाकते हैं, आगे आते हैं sports quota. Sports seat BHU में कैसे मिलती है, कितनी सीट किस फैकल्टी में कैसे वितरण की जाती है, सारी चीज़ें आपके सामने बायोडाटा लिखा हुआ है, ठीक है, और हम बताने की कोशिश करेंगे। जैसे देखिए, आर्ट्स और सोशल साइंस में कितनी कितनी सीट है, 20 ईच यहाँ पे लिखा होगा, मतलब यहाँ पे आर्ट्स में भी 20 है और उसके बाद सोशल साइंस में भी 20 है, मतलब इसमें 20 है, इसमें 20 है, दोनों में 20 20 है, 20 20, मतलब is equal to 40 seat total arts और सोशल में है। और मैं दोस्तों बता दूं कि आर्ट्स और सोशल की जो काउंसलिंग है वो कंबाइंड चल रही है, तो इसीलिए इसको एक साथ हमेशा लिखा जाता है, डिनोट किया जाता है, ठीक है। उसके बाद आते हैं साइंस पे। साइंस के पास टोटल 15 सीट है, लेकिन यहाँ साइंस दो तरीके से चलता है। एक चलता है बीएससी मैथ ऑनर्स, ठीक है, एक चलता है बायोलॉजी ऑनर्स, ठीक है। तो ये दो दो कोर्स अलग-अलग हैं, दोनों का अलग-अलग एग्ज़ाम भी होता है, CUET के ज़रिए BHU का सारा सब कुछ CUET के ज़रिए होता है। आप ट्वेल्थ पास किए हैं तो CUET UG का एंट्रेंस एग्ज़ाम दीजिए और उसके बाद यूजी आप कर चुके हैं तो CUET PG का दीजिए। अब तो नेट जेआरएफ भी CUET इंक्लूड कर लिया है सब कुछ अपने में। तो CUET एक बहुत बड़ा समुद्र बन गया है जिसमें सारी नदियाँ जा कर के मिल रही हैं और क्या निकल रहा है, ये सब चीज़ें निकल रही हैं, सामने आ रही हैं। कॉमर्स के लिए आठ सीटें हैं स्पोर्ट्स कोटा। अगर आप बीकॉम करना चाहते हैं, ये सिर्फ यूजी की बातें मैं कर रहा हूँ, ये ये जो सारी चीज़ें बताई जा रही हैं वो सिर्फ यूजी की हैं। पीजी की अभी मैं सारी बातें नहीं करूँगा, लेकिन यूजी पीजी में सिर्फ इतना अंतर मुझे बताया गया है। अब कितना अंतर है वो भगवान जाने, लेकिन जहाँ तक मुझे बताया गया है कि आप अगर यूजी में एडमिशन लेते हैं BHU में, फिर आप चाहते हैं कि पीजी में भी आपका स्पोर्ट्स कोटा के थ्रू एडमिशन हो, तो क्या वही डॉक्यूमेंट जो तीन साल पहले दिखाए थे उससे एडमिशन हो जाएगा? जी नहीं, आपको नए तरीके से नए रिकॉर्ड बनाने होंगे, नई हिस्ट्री सीट तैयार करनी होगी अपने तीन साल के ग्रेजुएशन में, वहीं से आपका एडमिशन होगा। तो आप स्पोर्ट्स ट्राई करेंगे। अभी मैं आगे भी बताने वाला हूँ कि जो स्पोर्ट्स कोटा के थ्रू एडमिशन ले लेते हैं वो इतना आसान तरीके की लाइफ नहीं जीते हैं, उनको ज़बरदस्ती बुलाया जाता है। यूनिवर्सिटी बोलती है कि अगर आप स्पोर्ट्स कोटा के थ्रू एडमिशन ले रहे हो तो जब भी यूनिवर्सिटी अपना प्रैक्टिस करवाएगी आपको वहाँ पे होना पड़ेगा। क्यों होना पड़ेगा? क्योंकि आप भी योगदान दीजिए स्पोर्ट्स में। आपने स्पोर्ट्स के थ्रू BHU में एडमिशन लिया है तो BHU के लिए भी कुछ करिए। तो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट अपना सब कुछ कराता रहता है। स्पोर्ट्स के जो प्रेसिडेंट होते हैं वो होते हैं वाइस चांसलर, लेकिन वाइस चांसलर के पास उतना समय नहीं होता, पावर तो बहुत होता है, वो डिसीजन एक एक लोगों से मिल करके नहीं बना सकते, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट के हाथ में ही सब कुछ होता है। वो स्पोर्ट्स BHU का सर्वे सर्वा माना जाता है। और इंडोर स्टेडियम जो कि एएमपी थिएटर में है, उसके बगल में स्पोर्ट्स बोर्ड का ऑफिस है BHU का। आप जा कर के वहाँ पे टीचर प्रोफेसर समय टू समय बैठते हैं, एक समय बता करके आप जाएंगे तो आपको सारी जानकारी वहाँ से मिलेगी। BHU में कोई गेम खेलना है तो भी जानकारी मिलेगी। एग्रीकल्चर में पाँच सीट है स्पोर्ट्स की, मतलब यहाँ पे ये बीकॉम की बातें कर रहा था मैं, ठीक है। कॉमर्स में बीकॉम, यहाँ पे बीएससी एजी, बीएससी एजी में पाँच सीट, परफॉर्मिंग आर्ट्स में तीन सीट, विजुअल आर्ट्स में तीन सीट और एसबीडीवी में तीन सीट। ये परंपरागत पढ़ाई कराता है संस्कृत की, वो संस्कृत जो कला संकाय में चलता है उससे हट करके ये संस्कृत है, ठीक है। कर्म कांडी, बहुत सारी चीज़ें जो इसमें ब्राह्मण निकलते हैं, जो पूजा पाठ करवाते हैं वो इससे होते हैं। संस्कृत की पढ़ाई में पूजा पाठ इंक्लूड नहीं होता है। आप बीए करेंगे, एमए करेंगे, फिर रिसर्च करेंगे, फिर संस्कृत के प्रोफेसर बन जाएंगे, लेकिन इसमें आप आचार्य बनेंगे। यही एसबीडीवी एक फैकल्टी का नाम है, फैकल्टी जो कि BHU में चलती है। और एसबीडीवी के ही छात्र जा कर के अमिताभ बच्चन के यहाँ शादी करवाए थे, ठीक है। तो सोच लो कि ये जो उस तरीके के ब्राह्मण होते हैं वो यहाँ पे पाए जाते हैं, ओके। तो एस बी डी बी ये पढ़ाई करवाती है। इनमें तीन तीन सीट है। लॉ फैकल्टी जो बी एल एल बी होता है, जिसकी साठ हज़ार फीस है लगभग, और उसको बढ़ा करके सिक्सटी थ्री के कर दिया गया है। दो हज़ार तेईस में बहुत सारी फ़ीस बढ़ी BHU की। बहुत लोगों ने धरना भी किया, रुक करके हमें भी बोलना पड़ रहा है क्योंकि बहुत लोगों ने एक एक महीना तक धरना किया, मज़े लिए, लेकिन कोई भी सोल्यूशन हुआ नहीं, निकला नहीं। उन लोगों ने हाँ बहुत जगह की फ़ीस कम करवाई, लेकिन वो छः महीने के लिए कम हुई, फिर से बढ़ा दी गई। अब ऐसा कौन सा स्टूडेंट संगठन है जो किस तरीके से धरना कर रहा है, उसका धरने का कोई मोल ही नहीं है। और लोग कहते हैं कि स्टूडेंट को हमेशा हर चीज़ का विरोधी रहना चाहिए ताकि सारी सुविधाएँ सही की जा सकें, लेकिन फिर भी क्या चीज़ें चल रही हैं। महिला महाविद्यालय में सोलह सीट हैं, सोलह सीट है। महिला महाविद्यालय में ढेर सारे कोर्सेज चलते हैं। सोलह सीट में बटे हुए हैं सीट, पाँच आर्ट्स में है, पाँच सोशल साइंस में है, तीन बीएससी मैथ में है और तीन बीएससी बायोलॉजी में है। तो यूजी के लगभग इतने कोर्सेज चलते हैं। कितने चलते हैं? आर्ट्स, सोशल साइंस, मैथ और बायोलॉजी। डीएवी जो कि BHU का अफिलिएटेड कॉलेज है, BHU संबद्ध कॉलेजेस हैं ये, जिसको BHU ने अफिलिएशन दिया है। डीएवी पीजी कॉलेज ये बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों लोगों के लिए है, यहाँ पे दोनों लोग पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे कितनी सीट है टोटल? 25 सीट है वहाँ पे। 25 सीट किसमें किसमें डिवाइडेड है? आर्ट्स, कॉमर्स, सोशल साइंस, सभी लोग अपने अपने में डिवाइड कर लिए हैं। मतलब 25 सीट डीएवी में भी है। आगे आते हैं क्योंकि आगे भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको देखनी चाहिए। अब जैसे यहाँ पे पीजी कॉलेज है, डीएवी पीजी कॉलेज, एक तरीके का ये कोर्स है, ये कॉलेज है जो कि BHU का है, एफिलिएटेड कॉलेज है। एफिलिएटेड कॉलेज BHU के दो तीन और हैं, जैसे एक ये, एक नंबर वन ये हो गया, नंबर वन कॉलेज ये हो गया, number two Vasanta, Vasanta college for women, इसमें भी आठ सीट है। वसंत कन्या महाविद्यालय, इसमें भी आठ सीट है, और आर्य महिला पीजी कॉलेज, इसमें भी आठ सीट है। अगर आप इस आठों सीटों को सुनिश्चित करेंगे जा कर के कि इसमें किसी ने स्पोर्ट्स कोटा में एडमिशन लिया है कि नहीं लिया है, खाली है कि नहीं है, ये आपको मालूम चल जाएगा। उसके बाद नीचे यहाँ पे कुछ नोट लिखा हुआ है, more than fifty percent of the prescribed supernumerary sports seat for faculty would allowed to go in a single course run by department and faculty. और दूसरा नोट क्या लिखा है, no such provision is available for special course except B L L B under the faculty of law. मतलब किसी भी स्पेशल कोर्स में स्पोर्ट्स कोटा के जरिए एडमिशन नहीं होता, सिर्फ बी एल एल बी एक स्पेशल कोर्स है जिसमें BHU सीट देती है। कितनी सीट देती है बी एल एल बी में? बी एल एल बी में दो सीट है, जिसको यहाँ पे लिखा गया है, आपको चेताया गया है, ठीक है। अब आते हैं नीचे, ये हमने आपको ये पॉइंट बता दिया था। पहला पॉइंट क्या बोलता है, candidate shall be considered sports quota only on approval from university sports board. ठीक है, तभी कंसीडर किया जाएगा आपके स्पोर्ट्स कोटा का सर्टिफिकेट जब उसको यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स बोर्ड अप्रूवल करेगी, तब जाके आपको मिलेगा। दूसरा पॉइंट क्या बोलता है, in order to eligible in sports quota seat मतलब स्पोर्ट कोटा सीट के लिए एलिजिबल के लिए candidate should have pass the qualifying examination, should have appeared in entrance exam concerned course, must fulfil AIU participation rule. मतलब यहाँ पे बोला गया है कि कैंडिडेट अपना सारा एंट्रेंस एग्जाम पास करके आएगा, क्वालिफिकेशन मार्क्स भी उसके अच्छे से होने चाहिए, वो कट ऑफ भी पार कर गया है, क्वालिफिकेशन मार्क्स मतलब कट ऑफ वो भी पार कर गया है। तो आगे क्या चीज़ें और भी होंगी इसको भी जानने की कोशिश करेंगे यहाँ पे। तो सारी चीज़ें आप पार करिए। और ए आई you participation, ठीक है, एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज़, ठीक है, यहाँ पे एसोसिएशन या एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज़ का जो पार्टिसिपेशन है वो भी होना चाहिए। और डी यहाँ क्या लिख रहा है, should have played a national, मतलब उसको कोई ना कोई नेशनल खेलना चाहिए, junior, sub junior division, school game federation, कुछ भी हो, ठीक है, at least up to qualifying examination और should have secured a position in zonal और direct zonal all Indian inter university tournament या championship A I U games as per S table given below S R number four. तो एस आर नंबर फोर क्या है इसको बहुत सही तरीके से जानने के लिए, और इतना ज़्यादा मत जानिए, आप कम जानिए, जितना कम जानेंगे, जितना सटीक जानेंगे उतना सही रहेगा। लेकिन अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो एस आर नंबर फोर को एक बार ठीक से आपको पढ़ना होगा, पढ़िए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। तो अब आते हैं यहाँ पे तीसरे नंबर पे। तीसरे नंबर पे हमसे क्या बोला जा रहा है, the candidate thus found eligible for admission under sports seat shall have to qualify practical test. मतलब जो भी स्पोर्ट कोटा के थ्रू BHU में एडमिशन लेना चाहता है उसे प्रैक्टिकल टेस्ट पास करना होगा। Modified double A P H E R youth fitness test for forty marks, youth fitness test, देखिए यहाँ पे यूथ फिटनेस टेस्ट फोर्टी मार्क्स का है, और playing ability test, playing ability test जो है वो आपका सिक्सटी मार्क्स का है। मतलब सिक्सटी प्लस फोर्टी आपका यहाँ पर भी एक एग्ज़ाम होगा। क्या क्या एग्ज़ाम होगा, फिटनेस एग्ज़ाम होगा और खेलने का टेस्ट लिया जाएगा। जो आप खेल में बढ़िया सा सर्टिफिकेट ला करके दिखा रहे हैं कि मैं इसी के थ्रू एडमिशन लेना हूँ BHU में, तो उस चीज़ को देखेंगे और क्रॉस चेक करेंगे कि भैया क्या सही है, अच्छा आप सही में बढ़िया क्रिकेट खेल सकते हैं, चलिए खेल के दिखाइए। आप फुटबॉल खेलते हैं, चलिए किक मार के दिखाइए। आप बहुत बढ़िया वॉलीबॉल खेलते हैं, चलिए सर्विस दे के दिखाइए। तो ऐसे ही यहाँ पे चेक, चेक होंगी चीज़ें। फिटनेस चेक होगा आपका, आपका फिटनेस चेक होगा। आप स्पोर्ट्स वाले होंगे तो जानते होंगे कि क्या फिटनेस चेक होता है, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें होंगी। यहाँ पे क्या लिखा है, however candidate from following sports game archery, chess, shooting will be exempted for modified.
Youth fitness test for 40 marks. The candidate must secure at least 50% marks in each test, namely modified uh, upper youth fitness test not applicable for archery, chess and shooting. Playing ability and practical test will be conducted by committee constituted by University Sport Board consultation with Controller of Examination. अब मतलब मैं आपको बता दूं दोस्तों साफ साफ, ये जो तीसरा पॉइंट है वो क्या बोल रहा है आपको मैं बताने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। इसको आप ठीक से जानिए। तीसरा बोल रहा है कि आपका फिटनेस टेस्ट भी होगा, ठीक है, फिटनेस टेस्ट भी होगा आपका, और आपको प्लेइंग, आप जो भी गेम में निपुण होंगे वो खेल करके भी दिखाना होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें हमें फॉलो करनी होगी। और जो भी मतलब ये ये सारी चीज़ें यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स बोर्ड, ठीक है, यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स बोर्ड जो कि कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन के अंडर, BHU के अंडर में काम करेगा और आप लोगों का सारा कुछ डेटा निकालेगा, वेरीफाई करेगा कि नहीं हाँ इतने गिवन कैंडिडेट्स आर एलिजिबल और ये बहुत ही सही हैं, ठोस चीज़ें हैं, इनको एडमिशन में लेना चाहिए, ठीक है। अब मेरिट कैसे क्वालिफाई की जाएगी, मतलब कैसे दिया जाएगा मेरिट, किसके पास कितने अचीवमेंट हैं और उनको किन तरीके की चीज़ें मिलेंगी, कितना नंबर मिलेगा कौन सा सर्टिफिकेट होने पे, इसकी जानकारी आइए देखिए। इंग्लिश में क्या लिखा है, the merit of qualified candidates for admission in sports seat shall be decided by the sport achievement marks awarded on the basis of certificate of achievement. Highest sport achievement marks performed of performance of candidate will only considered while counting the sport achievement marks. अब देखिए ये आपके सामने है, स्पोर्ट्स अचीवमेंट मार्क्स किस तरीके से यूनिवर्सिटी लेगी, किस तरीके से लेगी ये देखिएगा, ठीक है। Sports achievement marks in various category are as follows, ठीक है। अब ये देखिए, बहुत ज़्यादा मैं एक रिपोर्टर हूँ या फिर जर्नलिस्ट हूँ, तो मुझे बस ये पीडीएफ मिला है, मुझे किस जोन में कौन नेशनल है कौन नेशनल नहीं है, लेकिन आप लोग स्पोर्ट्स कोटा वाले हैं तो आप लोग साथ निभाइएगा, क्योंकि आप लोगों की जानकारी आप लोग ठीक से समझ रहे होंगे और मैं भी कुछ नया सीख रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिखा है national, inter zonal national, senior junior youth school games federation of India, under 19 only, under 19 only, ठीक है। और यहाँ पे क्या लिखा है, अगर आप फर्स्ट पोजीशन रखते हैं टीम के साथ खेलें तो 30 नंबर मिलेगा, इंडिविजुअल गेम रहा है आपका तो 35 नंबर मिलेगा, सेकंड पोजीशन पे है तो 25 नंबर मिलेगा टीम में अगर आप होंगे तो। जैसे कई लोग टीम में खेलते हैं, कई लोग अकेले, जैसे नीरज चोपड़ा अकेले जैवलिन फेंकता है और बहुत ही धाकड़ फेंकता है, यहाँ से फेंके तो पाकिस्तान भी पार कर जाए, <laughs> ठीक है।
<laughs> ये अभी नए नए गेम में देखने को मिल रहा है। कांग्रेचुलेशन नीरज चोपड़ा को, जो कि इतना ज़्यादा प्राउड मोमेंट वो कर रहे हैं इंडिया को। और उनकी माता जी ने जो बयान दिया कि लोगों ने पूछा कि पाकिस्तान को हरा करके आपने ऐसे ऐसे आपके बेटे ने किया, तो उन्होंने बोला कि गेम्स का कोई भी मजहब, कोई भी धर्म नहीं होता, कोई देश नहीं होता, सब लोग एक बराबर होते हैं। मैं किसी को किसी के देश विशेष, धर्म विशेष करके टिप्पणी नहीं करना चाहती। तो सोच सोचते हैं इतने डाउन टू अर्थ लोग हैं जो कि इंडिया को इतने बड़े लेवल पे चला रहे हैं। और देखिए ना कितना सीधा साधा इंसान है, आराम से घूमता रहता है मस्त से, और इतना ज़्यादा फेमस, जो हमारे यहाँ क्रिकेटर कम सेलिब्रिटी हो गए हैं वैसे वो नहीं है। काफ़ी अच्छा लगता है उनके, कई लोग आदर्श मानते हैं उनको, और किसी ने गोल्ड मेडल ओलंपिक में लाया है तो ये बहुत बड़ी बात है। हम तो हमेशा हमेशा मतलब सादगी में सर झुकता रहेगा, और जितने लोग इस वीडियो में देख रहे हैं वो भी सादगी में सर झुकाते रहें। थर्ड पोजीशन पे होंगे तो आपको बीस नंबर मिलेगा। पार्टिसिपेंट बस किए होंगे आप, मतलब पास वास नहीं किए होंगे, मान लीजिए कि बस आपने पार्टिसिपेट किया तो दस नंबर मिलेगा, और आपने टीम में इंडिविजुअल किया तो ये, तो आपसे ना फर्स्ट पोजीशन वाले को तीस नंबर मिलेगा, सेकंड पोजीशन वाले को पच्चीस नंबर मिलेगा, थर्ड पोजीशन वाले को बीस नंबर मिलेगा, और ये इंडिविजुअल खेला होगा तो ये नंबर जोड़ लीजिएगा, ठीक है। अब बी है all India inter zonal university organised by A I U, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है, पोजीशन टीम इंडिविजुअल। यहाँ पे फर्स्ट आपका होगा तीस, सेम यही चीज़ है, लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ें बदली गई हैं, यहाँ पे कुछ चीज़ें नहीं बदली गई हैं, ठीक है। तो सेम चीज़ वही है जो इधर दिया गया है। एक क्राइटेरिया है, मार्क्स है। अगर आपने फर्स्ट पोजीशन हासिल किया है किसी स्पोर्ट्स फैकल्टी में, किसी भी, जैसे मान लीजिए आपने कोई भी एक ऐसा गेम खेला जिसपे आपकी पूरी टीम फर्स्ट आ गई, तो टीम खेली है तो तीस नंबर मिलेगा, आप टीम में रह करके खेले हो। अगर आपने कोई गेम अकेले इंडिविजुअल खेले हो तो पैंतीस नंबर मिलेगा, पाँच नंबर बढ़ जाएगा। जैसे है ना यहाँ पे पच्चीस, पाँच बढ़ गया तीस हो गया, बीस थर्ड पोजीशन पे, और सिर्फ आपने अगर लिया ही है, ठीक है, आपने सिर्फ लिया है, आप बिजी, ओके, दस नंबर आपको मिलेगा। यहाँ पे इंडिविजुअल कुछ नहीं है यहाँ पे, ओके। तो सेम वही चीज़ यहाँ पर भी है। नीचे आते हैं, नोट और बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। अगर आप ये पूरा वीडियो देखते हैं तो हमें लगता है कि आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से BHU Sports Quota में एडमिशन होता है। बहुत ही सिंपल है। Inter district national championship will be not allowed. Inter district national championship will not be allowed, समझ रहे हैं, not be allowed, तो सीधा आप समझ जाइए not be allowed. Inter district national championship, इस सब चीज़ों का आ, मतलब सर्टिफिकेट इंक्लूड नहीं किया जाएगा। तो बहुत ही बेहतरीन है कि नहीं है, इस पर आप कुछ बोलना चाहते हैं कि इसको बहाल किया जाए, इसको ठीक से रेगुलेट किया जाए, ये भी लोग तवज्जो रखते हैं। अगर आपके दिमाग में कुछ भी ऐसा प्रश्न है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं और भी आगे जानकारी लेने की कोशिश करते हैं। और दूसरा पॉइंट क्या बोलता है, Sports performance of last five year that is on the after one seven दो हज़ार अट्ठारह will be entertained for admission in UET program. UET मतलब under graduate entrance test programme. यहाँ पे क्या लिखा है, एक तारीख से लेकर के क्या लिखा है, एक सात दो हज़ार अट्ठारह, एक सात दो हज़ार अट्ठारह के बाद आपके पास जो भी सर्टिफिकेट हैं, अगर आप BHU में एडमिशन लेना चाहते हो 2023 में यूईटी प्रोग्राम के अंतर्गत, तो ही सारा चीज़ मान्य होगा। मतलब एक सात दो हज़ार अट्ठारह के बाद आपने जितने भी सर्टिफिकेट जीते हैं, जितने बड़े आप सूरमा हैं, जितने भी आपकी प्रोफाइल है, वो मान्य की जाएगी। इसके पहले आपने कोई national, international, super duper match खेला हो तो ये मान्य नहीं होगा। मतलब रिसेंट चीज़ें चाहिए। जैसे BHU ने बोला था कि हमें तत्काल बना हुआ इनकम सर्टिफिकेट चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए, जो भी सर्टिफिकेट लगते हैं ओबीसी, एनसीएल, तो सब रिसेंट बना होना चाहिए। आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, सब कुछ मतलब फ़िलहाल का बना हो। तो उसमें ये भी पाँच साल पहले का जोड़ दिया है कि एक सात दो हज़ार अट्ठारह के पहले वाला, पहले देखिए दो हज़ार इसके पहले वाला कोई भी डिग्री मान्य नहीं होगी, लेकिन इस डेट से स्टार्ट करिए और इस डेट के बाद वाला कोई भी डिग्री मान्य होगी। डिग्री का यहाँ मतलब है सर्टिफिकेट, स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट, ठीक है, स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट। तो ये सब सारी चीज़ें हैं और भी आगे हम बढ़ने की कोशिश करेंगे। पांचवा पॉइंट पढ़ते हैं, ठीक है। In the case of equal sports achievement point, अगर किसी का इक्वल अचीवमेंट पॉइंट रहता है स्पोर्ट्स, मतलब एक इंसान है, अच्छे से ड्रॉ करके समझाता हूँ, एक इंसान है जो यहाँ खड़ा है, ठीक है, और एक बगल में भी एक इंसान है जो यहाँ खड़ा है, ओके, दोनों का जो अचीवमेंट वो है वो एक है, अचीवमेंट पॉइंट है वो सेम हो गया, बराबर हो गया। In faculties the intersection ranking will be decided on the basis of UET index. जब ये बराबर हो गया, मान लो कि इसने भी, सपोज that, मान लो इसने भी 50 नंबर पाए, इसने भी 50 नंबर पाए, ठीक है, दोनों का मैच कर गया, तो इन पे कंपटीशन और फिर क्या जोड़ा जाएगा, जो इनका CUET में मार्क्स आया होगा, एंट्रेंस एग्जाम जो दे करके आए होंगे, वो, वो यहाँ पे जोड़ा जाएगा, उसको लेकर के तवज्जो दिया जाएगा, ठीक है। तो कितना सही है, BHU के सारे Sports Quota का नंबर जोड़ दिए, पता चला मेरा और मेरे साथी का इक्वल आ गया, हम एक ही सीट बची है, तो वहाँ पे क्या लिया जाएगा, मेरिट लिया जाएगा। और ये सारी चीज़ों में पारदर्शिता होगी, पारदर्शिता नहीं होगी आप हल्ला गुल्ला मचा सकते हो, आप आरटीआई डाल सकते हो कि हाँ यहाँ पे धांधली हुई है। धांधली होती रहती है, लेकिन अगर आप चाहेंगे, आप स्मार्ट होंगे तो आपके साथ नहीं होगी। होता है ना, बेवकूफ़ों के साथ जो कि लैक ऑफ इंफॉर्मेशन रखते हैं उन्हीं के साथ हमेशा अत्याचार होता है, ठीक है। तो ये हो गया। यहाँ पे आगे नोट में क्या लिखा है, नोट में मैंने ये पॉइंट पूरा पढ़ा था, इसको फिर से पढ़ता हूँ। Also equal to the aggregate percentage of marks in the qualifying examination will be considered as these are the equal, then the candidate senior age will be preferred. Okay, okay, okay. पचवा, पचवा चीज़ बहुत ही बेहतरीन है। पचवा मैंने आपको क्या बताया मित्रों, देखिए बहुत ही सिंपल था पचवा और बहुत ही बढ़िया। जैसे कई सारे कंडीशंस निकल के सामने आते हैं कि एक ये भाई साहब हैं और एक ये भाई साहब हैं, ओके, दोनों लोगों का अड़तालीस अड़तालीस नंबर आ गया है मान लीजिए स्पोर्ट्स में, और दोनों लोग एक ही फैकल्टी में एडमिशन लेना चाहते हैं, वो है आर्ट्स। आर्ट्स है या सोशल साइंस है या साइंस है, कोई भी किसी भी फैकल्टी में एडमिशन लेना चाहते हैं, एफएमसी, ओके। तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए अगर ये जो स्पोर्ट्स का जो फिजिकल टेस्ट और ट्रेनिंग टेस्ट हुआ था उसमें नंबर सेम आ जा रहे हैं, सेम, तो ऊपर क्या किया जाएगा, अगर सेम नंबर आ गए दोनों लोगों के, दोनों लोगों के, मतलब ये दोनों आदमी है, डंडा बनाया जो मैंने ना, दोनों आदमी के सेम मार्क्स आ गए हैं अगर अड़तालीस अड़तालीस, तो उसके बाद उनका सी यू ई टी का मार्क्स जोड़ा जाएगा। अगर सी यू ई टी का मार्क्स भी सेम निकल गया कि उनका भी 122 आया था, आपका भी 122 आया है, ठीक है, तो सोच लो दोनों लोगों का सी यू ई टी का भी मार्क्स सेम निकल गया, मतलब BHU Sports Quota ने आपका टेस्ट लिया, दो लोगों का तीन लोगों का सेम निकल गया, सेम नंबर आया। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद तवज्जो देने के लिए सी यू ई टी का मार्क्स चेक किया जाएगा कि उस मेरिट में कौन आगे जा रहा है, वो भी अगर सेम निकला तो उसके बाद उनके उम्र को तवज्जो दी जाएगी। जैसे मैं बड़ा हूँ तो बड़े लोगों को तवज्जो दिया जाएगा कि हाँ कौन एज में बड़ा है, उम्र में कौन बड़ा है। तो तीन क्राइटेरिया डिसाइड करते हैं स्पोर्ट्स कोटा में, समझ रहे हो। ये नई जानकारी है, ये बहुत ही अच्छी जानकारी है कि हाँ अगर आपकी उम्र ज़्यादा है, सोचो कि आप उम्र ज़्यादा है तो आप तवज्जो ज़्यादा मिलेगा आपको, ठीक है। और क्या लिखा है यहाँ पे, नोट में पढ़ते हैं, अगले पॉइंट पे आते हैं। नोट में लिखा है candidate who has represented India और Indian combined university team world university game will direct admission provided he or she passed and qualifying examination and applied for admission in course before the last date of submission application form. The follow, दूसरा पॉइंट क्या बोलता है, the following games sports certificate will not be considered as the game as either not approved by AIU. AIU क्या है? एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज, और university does not have sufficient infrastructure, ठीक है। तो वो नहीं, अगर आपका पार्टिसिपेशन नहीं है, आपका जो सर्टिफिकेट है, जैसे एमबीबीएस कर लिए तो एमबीबीएस रशिया से करके आते थे तो इंडिया में एक टेस्ट देना पड़ता था, फिर उसके बाद हम जा कर के क्वालिफाइड होते थे कि नहीं आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। सीधे वहाँ के एमबीबीएस की डिग्री पे यहाँ पे हम अगर प्रैक्टिस करेंगे तो मतलब कानूनी सही नहीं होगा। वैसे ही हर डिग्री को एक मान्यता दी जाती है, जैसे यहाँ पे मान्यता के तौर पर बताया गया है कि AIU, A I U, association of Indian universities, ऐसी करके कुछ नाम है इसका। ये अगर सर्टिफाइड की रहेगी आपके सर्टिफिकेट को, जो भी सर्टिफिकेट आपके पास है तो मान्य होगा, ठीक है। तो ये है छोटा सा पॉइंट, ये था यहाँ पे आपको समझाने की कोशिश था। ये नीचे लिखा है बैडमिंटन, वॉलीबॉल, मेल, ठीक है, एम डब्ल्यू, एम डब्ल्यू, बहुत सारी स्पोर्ट्स जो यहाँ पे चलते हैं, बहुत सारे स्पोर्ट्स जो यहाँ पे लिखे हैं वो BHU में चलते हैं, जैसे badminton, baseball, canoeing, kayaking, cycling, fencing, korfball, rowing, softball, बहुत सारी चीज़ें, गटका, ठीक है। <laughs> गटका, मुझे ये मतलब पबजी की याद आ गई, मैं भी पबजी पहले खेला करता था, कुछ दिन बीच में मैं यही काम किया हूँ, पबजी खेला हूँ। सी पॉइंट क्या बोलता है, it is mandatory for the sport quota admitted student to report for sports practice during practical sessions of game and event. Admission may be cancel in the case of not attending sports practical for team going to participate in competition. देखिए दो पॉइंट यहाँ पे क्या बोलता है, मैंडेटरी है, इट इज़ मैंडेटरी कि अगर आपने BHU में Sports Quota के थ्रू एडमिशन लिया है तो आपका फ़र्ज बनता है कि आ करके आप यहाँ पे प्रैक्टिस करें। लिखा है ना, गेम और इवेंट जब भी कुछ चल रहा हो, प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो क्या होगा, निकाल दिया जाएगा। डी पॉइंट क्या बोल रहा है, एडमिशन में भी cancel in the case of not attending sports practice, ठीक है। तो BHU में सिर्फ एडमिशन ले लेने से बड़ी बात नहीं है, आपको प्रैक्टिस अटेंड करना होगा। अगर प्रैक्टिस अटेंड नहीं किया भाई साहब तो निकाल दिए जाओगे, ठीक है। ये है पूरा Sports Quota का पूरा हाल। तो मैंने अभी आपको क्या बताया, थोड़ा सा संक्षिप्त में उसको कंक्लूड करता हूँ जैसा कि मैं हमेशा करता हूँ। मैंने आपको BHU स्पोर्ट्स बोर्ड, ठीक है, ये बोर्ड ऐसा लिखा है कि जैसे लग रहा है कि हमने क्या कर दिया है, क्लीन, ठीक है। आते हैं इस पे, BHU sports board, BHU sports board जो कि BHU में चलता है और इसके सारे नियम कानून आपको बुलेटिन में मिल जाएंगे। बुलेटिन जो 2023 का होगा उसको पढ़िएगा। अगर आप 2024 में, 25 में, 26 में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये बुलेटिन हमेशा बदलती रहती है, मे भी नया गाइडलाइन, नया रूल रेगुलेशन आ चुका हो, तो उस हिसाब से आप चेक करिएगा, ठीक है।
तो ये है पूरा यूनिवर्सिटी कोटा। यूनिवर्सिटी में स्पोर्ट्स का बहुत ही अच्छा माहौल है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे, ढेर सारे स्पोर्ट्स यहाँ पे रन होते हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से चलते हैं। BHU में स्पोर्ट्स और फिज़िकल फिटनेस को लेकर के बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। BHU की जो हवाएं हैं, लाखों पेड़ हैं यहाँ पे, इसलिए फ़िल्टर्ड हवाएं बहुत ही अच्छे से बहती हैं। और अंदर हर जगह, हर दो तीन चौराहा पार करते ही आप BHU में देखोगे, BHU तेरह सौ एकड़ की है, तो छोटा सा मत समझना। हर जगह ओपन एयर जिम रखा गया है, लोग जिम भी करते हैं। फिर एक बहुत बड़ा स्टेडियम है, फिर ढेर सारे स्टेडियम है, हर फैकल्टी के पास अपने अपने स्टेडियम है, ठीक है, अपने अपने ग्राउंड बोल, बोला जा सकता है। वो भी ग्राउंड बहुत बड़ा, जो कि पुलिस लाइन में एक पुलिस के लिए होता है, उससे भी बड़ा ग्राउंड। तो उस ग्राउंड में सब लोग खेलते हैं अपने सारी चीज़ें। कुछ लोग प्रोफेशनल खेलते हैं, कुछ लोग अनप्रोफेशनल खेलते हैं। अगर आपको BHU में Sports Quota के थ्रू एडमिशन ले रहे हैं तो रेगुलर जा कर के आपको प्रैक्टिस भी करना होगा, अटेंडेंस वहाँ पे देना होगा। स्पोर्ट कोटा में एडमिशन ले लेने से, दिन भर घूमने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो आपको सारे गतिविधि में अपने आप को इंडल्ज रखना होगा। और Sports Quota कितना छूट देता है, कितना क्या चीज़ देता है, सब कुछ हमने बता दिया। और ये रही पूरी कहानी स्पोर्ट्स बोर्ड की, BHU की। आपको कुछ और भी जानना है, आप अगर चाहते हो कि मुझे इस चीज़ की भी जानकारी सर आप दे दो, तो हम उसको ज़रूर देने की कोशिश करेंगे। बस उसको आप कमेंट में लिख देना। BHU संबंधित हम सारी जानकारी दे रहे हैं और भी बड़े स्केल पे देते चले आएंगे, क्योंकि हमने बहुत समय से काम नहीं किया। बहुत लोगों ने कहा कि आपसे अच्छा कुछ और लोग भी काम कर लेंगे, तो हमने पूरे एंट्रेंस एग्ज़ाम प्रोसेस पे कोई काम नहीं किया। अब हम काम स्टार्ट कर रहे हैं, हमने देख लिया बहुत लोगों का, और हमारे ना काम करने से लोगों के पास सही इन्फॉर्मेशन सटीक तरीके से नहीं पहुंच पा रही है, क्योंकि जिस टॉपिक पे हम वीडियोस बनाना चाहते हैं उस टॉपिक पे कोई भी वीडियोस नहीं करता। Sports Quota या फिर स्पोर्ट्स एक ऐसी चीज़ है जिस पे कोई भी ध्यान नहीं देता। बहुत ही कम ही लोग होते हैं जो कि स्पोर्ट्स में निपुण होते हैं और किसी कोचिंग में ट्यूशन या फिर कोचिंग कर रहे होते हैं। तो कोचिंग क्लासेस भी Sports Quota के ज़रिए कैसे एडमिशन होगा या फिर किसी ने भी इतना डिटेल से नहीं बताया था, हमने बताया। और भी जो भी आपकी मन की आशंका है उसको कमेंट बॉक्स में लिखे। उस नए टॉपिक पे हमें शॉर्ट्स या वीडियो जो भी बनाने का मन होगा, जैसा लगेगा, जिस तरीके का वो टॉपिक है, उस पर हम वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। तो कैसी लगी ये जानकारी? चैनल पे नए होंगे तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपके मन पे है ये सब, दीजिएगा का मतलब ज़रूरी नहीं करना है। आपको अच्छा लगा हो, आपको रिलायबल लगा हो, आपके लिए कंटेंट है, तो आप ये दूसरों तक पहुंचाने के लिए आप लाइक कर दो। दूसरों तक ऑटोमेटिक अपने आप ये जो एआई एल्गोरिदम चल रहा है आजकल ना, अपने आप पहुंच जाएगा। जो भी Sports Quota में रुचि रखते होंगे या फिर जो भी खेल कूद संबंधित सारी चीज़ें करते होंगे, जो भी नीरज चोपड़ा बनना चाहते होंगे, ठीक है। तो मिलेंगे एक नए वीडियो में नए अंदाज साथ। तब तक के लिए Himanshu Mishra धन्यवाद बोलता है वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।